विद्यार्थियों, सुप्रभात, नमस्कार। पिछली कक्षा में हमने कबीर के पद व साखियाँ पढ़ी थी। आज हम कबीर की पाठ्यक्रम में सम्मिलित अन्य रचनाएँ देखते हैं, जिसमें तीन पद हैं। उनका हम आ, उनके हम अर्थ सौंदर्य और शिल्प सौंदर्य को देखेंगे। चलिए सबसे पहला पद देखते हैं। यह पद मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस पद में कबीर ने उलट बांसियाँ लिखी है। देखिए, उलट बांसियाँ उलझी उक्तियाँ होती हैं, रहस्यात्मक उक्तियाँ होती है और इन उक्तियों को जब पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है ये कैसे संभव है, हमें विरोध लगता है कि शेर जो है वो मतलब कैसे गाय को चरा सकता है है ना, और मछली जो है वृक्ष से कैसे ब्याह कर सकती है, मुर्गा बिल्ली को कैसे खा सकता है। तो ये एकदम उल्टी बातें हैं सारी, है ना। तो ये सब उल्टी बातें जो है दिखने में उल्टी है, लेकिन इसका अर्थ करने पर ये उल्टी नहीं है। इसलिए यहाँ विरोधाभास अलंकार है इस पूरे पद में एवं अद्भुत रस है। कबीरदास जी कहते हैं, व्याख्या में बता रहा हूँ, एक अचंभा देखा रे भाई। कबीरदास जी कहते हैं कि देखो भाई, मैंने एक बहुत ही आश्चर्यजनक बात देखी है। ठाडा सिंह गरा चरावे गाय, सिंह जो है, शेर जो है वो गायों को चरा रहा है। पहले पूत पीछे भई माई, पहले बेटा पैदा हुआ और बाद में माँ। चेला के गुरु लागे पाई, और गुरु जो अपने शिष्य के चरण स्पर्श कर रहा है। जल की मछली तरवर ब्याई, जल की मछली जो है वो वृक्ष से ब्याह कर रही है। पकड़ी बिलाई मुर्गे खाई, बिल्ली को पकड़कर मुर्गे ने खा लिया है। बैल ही डारी गुणी घर लाई, बैल को बाहर पटक कर गूँगे की गठरी घर आ गई है। कुत्ता को ले गई बिलाई, और कुत्ते को बिल्ली उठा कर ले गई है। तली करी शाखा ऊपरी कर मूली, बहुत भांति जड़ लागे फूल। ये भी बड़ा विचित्र बात है कि एक वृक्ष है जिसकी जड़ें ऊपर है और शाखाएँ नीचे की तरफ फैली हुई है। कहे कबीर या पद को बूझे, ताकू तीनों त्रिभुवन सूझे। और इस पद को जो जानता है, समझता है, उसको समस्त त्रिभुवन का ज्ञान है। तो ये जो है ये उलटबांसी है, इसमें प्रतीकात्मक प्रयोग है। कबीर यहाँ कहना चाहते हैं कि ज्ञान या आत्मा जो है उसको वो शेर कहते हैं, है ना। और वही समस्त इंद्रियों का संचालन कर रही है, इंद्रियाँ गायों के रूप में है यहाँ। पहले पुत्र प्रकट हुआ अर्थात जीव प्रकट हुआ, फिर उसको प्रभावित करने वाली माता जो है आती है सामने।
इसके आगे वो कहते हैं कि चेला जो है, शिष्य जो है, वो साधक है, जो गुरु के दिखाए हुए मार्ग को, मार्ग पर चलता है। यही गुरु का चेला के पैर लगने कहा गया है कि भाई जल में रहने वाली मछली पेड़ पर चढ़कर बच्चे को जन्म दे रही है। जल की मछली तरवर ब्याई, ब्याह मतलब विवाह में गलत बोल गया, ब्याई का अर्थ है जन्म देना, कि वो बच्चे को जन्म दे रही है। अर्थात यह है कि वासना को जो पीड़ित करने वाली हमारी कुंडलिनी है, वो नाभि से होकर मेरुदंड रूपी पेड़ पर चढ़कर आनंद की अनुभूति कर रही है। बिल्ली को पकड़कर मुर्गे ने खा लिया, मतलब साधक जो भक्त है उसने माया को नष्ट कर दिया। बैल को छोड़कर गौनी घर आई का मतलब है आत्मा जो है हमारे शरीर की उपेक्षा करके परमात्मा में लीन हो रही है। तो इस प्रकार से कबीर ने इस संपूर्ण रचना में प्रतीकों का प्रयोग किया, जिसमें ये कहते हैं कि जड़ें किसी पेड़ की ऊपर की ओर है और शाखाएँ नीचे की ओर है। अर्थात ये जो सर, शरीर रूपी वृक्ष है हमारा, इसमें फल जो है हमारी चेतना या मन में लगते हैं और सुख दुख, लाभ, सिद्धि, मोक्ष, ये फल फूल इसके जड़ या चैतन्य में लगते हैं। तो कबीरदास जी जो है इस पद को बहुत ही रहस्य दर्शी पद के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत करते हैं, जिसमें रहस्य छुपा हुआ है। इस प्रकार की उलट बांसियाँ प्रारंभ में हाँ सिद्धों की रचनाओं में देखने को मिलती थी और सिद्धों के काव्य में संत काव्य का बीज तत्व माना गया है। अगला पद देखते हैं, मन रे जागत रहिए भाई, गाफिल होई बसत मति खोवे, चोर मुँह से घर जाई, सट चक्र की कनक कोठड़ी बसत भाव है सोई, ताला कुंजी कुलफ के लागे उगड़त बाहर न होई। पंच पहरुआ सोई गए हैं बसते जागण लागी, जुरा मरण व्यापे कछु नाई, गगन मंडल लो लागी। करत विचार मन ही मन उपजी, ना कहीं गया न आया, कहे कबीर संसा तब छूटा राम रतन धन पाया। देखिए यहाँ पर भी कबीर जो है योग की जो शब्दावली है उसका प्रयोग कर रहे हैं और अपने मन को ज्ञान चेतना से आलोकित होने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमारा जब मन है ज्ञान साधना के द्वारा सांसारिक आकर्षणों से छूट जाएगा तो परमात्मा से साक्षात्कार हो जाएगा। मन रे जागत रहिए भाई, मन को सोने के लिए नहीं, जागृत दशा में रहने के लिए वो कह रहे हैं कि तुम असावधान हो जाओगे तो तुम अपने मूल संपदा को खो दोगे। गाफिल होए बसत मति खोवो, गाफिल गाफिल जो है इसका अर्थ है असावधान। असावधान होकर तुम अपने मूल तत्व को मत खो। चोर मुँह से घर जाई, यानी हमारे शरीर के भीतर जो है काम क्रोध रूपी चोर जो है वो प्रवेश कर जाएँगे। सट चक्र की कनक कोखड़ी बसत भाव है सोई, ये हमारे शरीर जो है सट चक्रों से युक्त स्वर्ण की कोठड़ी है, सोने की कोठड़ी, इसमें छह चक्र हैं। बसत भाव है सोई, जिसमें बसत भाव कहा गया कुंडलिनी को जो सोई हुई है। ताला कुंजी कुलफ के लागे, ताला कुंजी कुलफ के लागे, अर्थात वो कहते हैं ताला खुल जाने पर, ताला जब तक बंद रहेगा तब तक कुछ समझ में नहीं आएगा, जब इस कुंडलिनी का ताला खुलेगा तो सारा भेद और रहस्य स्पष्ट हो जाएगा। पंच पहरुआ सोए गए हैं बसते जागण लागी। हमारी जब पांचों ज्ञानेंद्रियों को हम स्थिर कर देते हैं, जीभ, नाक, कान, मुंह, त्वचा, इनको जब हम स्थिर कर देते हैं, जीभ, कान, नाक, आंख और त्वचा, इनको जब हम स्थिर कर देते हैं तब हमारी कुंडलिनी जागती है और छह चक्रों को पार करके गगन मंडल लौ लागी, सहस्रार चक्र में प्रवेश करती है, जहाँ पर जीवात्मा को आनंद रूपी परमात्मा की प्राप्ति होती है और वहाँ पर ईश्वर राम रूपी रत्न धन मिलता है। तो इस प्रकार से ये भी प्रतीकात्मक रचना है जिसमें भीतर ही भीतर मन को उलटकर योग योग के माध्यम से कुंडलिनी को जागृत कर षट चक्रों का भेदन करवाकर ब्रह्मरंध्र में स्थित अमृत का पान करने को और परमात्मा की साक्षात्कार की बात कबीर कह रहे हैं। अंतिम पद हम देखते हैं, हम न मरे मरी है संसारा। कबीरदास जी कहते हैं कि मैं कभी नहीं मरूंगा, ये माया रूपी संसार भले ही मर जाए, क्योंकि संसार मिथ्या है। ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या, ब्रह्म जो है सत्य है और जगत मिथ्या है। हमको मिला जीवावण हारा, और मैं क्यों मरूंगा, क्योंकि मुझे तो जीवनदाता परमात्मा की प्राप्ति हो गई है, क्योंकि ब्रह्म सत्य है, वो कभी नहीं मरता। अब न मरो मरने मत माना, तो मुए जिनी राम न जाना। अब मैंने ये निश्चित कर लिया है कि मुझे मरना नहीं है। ते मुए जिनी राम न जाना, और मरते वही हैं जिन्हें राम का ज्ञान नहीं है, परमात्मा का ज्ञान नहीं है। जिन्हें परमात्मा का ज्ञान हो जाता है, परमात्मा का साक्षात्कार हो जाता है, वो कभी भी मरते नहीं हैं। साकत मरे संत जन जीवे, भरी भरी राम रसायन पीवे। साकत मरे संत जन जीवे, वो कहते हैं कि जो शक्ति के उपासक हैं वो मर जाते हैं, किंतु जिन्हें राम रूपी परम तत्व मिल जाता है वो राम रूपी तत्व का जीवन भर पान करते हैं। हरि मरिए है तो हम हूँ मरिए, परमात्मा यदि मृत्यु होगी तो मेरी होगी, जब परमात्मा ही अजर अमर है तो मैं क्यों मरूंगा, क्योंकि मेरी आत्मा परमात्मा है जो कि अजर अमर है। हरि न मरे हम काहे कुमरिए, कहे कबीर मन मन ही मिलावा, अमर भय सुख सागर पावा। मन मन ही मिलावा मतलब आत्मा का साक्षात्कार जब परमात्मा से हो जाता है तो हम अमर हो जाते हैं और हमें सुख सागर की प्राप्ति होती है। तो इस प्रकार से कबीर ने इस पद में परमात्मा से साक्षात्कार की बात कही है। तो प्रिय विद्यार्थियों, ये जो तीनों पद हैं इनका भाव सौंदर्य और शिल्प सौंदर्य आपने समझ लिया होगा। आप स्वयं इनको दोबारा से इनका अध्ययन कीजिए और मुझे उत्तर पुस्तिका में लिखकर भेजें। शुक्रिया।